नमस्कार दोस्तों, स्वागत अपने यूट्यूब चैनल Pharmacy Power में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे स्मूथ कैप्सूल के बारे में। स्मूथ कैप्सूल में जो कॉम्पोजिशन पाया जाता है, calcium dobesilate and docusate sodium capsule पाया जाता है, जिसकी एमआरपी होता है दो सौ आठ रुपये और ये दस टैबलेट का स्ट्रिप में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और ये रिस्टो फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा बनाई जाती है, जो बहुत ही फेमस कंपनी है। और इसके द्वारा जो भी मेडिसिन बनाई जाती है वो उसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट रहता है दोस्तों। दोस्तों, आप जानते हैं स्मूथ कैप्सूल में जो कंटेंट पाया जाता है उस कितना कितना एमजी में पाया जाता है। तो इसमें कैल्शियम डोबिसिलेट 500 सौ एमजी में देखने के लिए मिल जाएगा और डोकुसेट सोडियम 100 एमजी में देखने के लिए मिल जाएगा। दोस्तों, आप जानते हैं स्मूथ कैप्सूल का यूज किस लिए किया जाता है, इसका डोज क्या होता है, इसका साइड इफेक्ट क्या होता है, इसकी प्रिकॉशन क्या होता है। तो बस मेरा वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, वीडियो में सारी जानकारी देने वाले हैं। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि इसी प्रकार का वीडियो हमारे चैनल पर मिलता रहेगा। तो सबसे पहले जानते हैं दोस्तों स्मूथ कैप्सूल के यूज के बारे में। स्मूथ कैप्सूल वैसोप्रोटेक्टिव ग्रुप की दवा है जो मुख्य रूप से कैप्स की समस्या, बवासीर या पाइल्स की समस्या के लिए यूज़ किया जाता है। साथ में इसका यूज वेरिकोज वेंस जैसे बढ़ी हुई नस, सूजी हुई नस, मुड़ी हुई नस के इलाज के लिए किया जाता है। और ये डायबिटिक रेमियो रेटिनोपैथी के रूप में भी किया जाता है। जैसे आपके आँख के प्रकाश के प्रति संवेदनशील काले हिस्से का नुकसान हो जाता है तो यह टैबलेट लेने से आपका डायबिटिक रेटिनोपैथी का भी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाता है। डायबिटिक रेटिनोपैथी में रेटिना को ब्लड वेसल को डैमेज होने से बचाती है, इसलिए इस कैप्सूल का यूज किया जाता है। साथ में आपके अंश के ऊपर या मल द्वार के ऊपर नरम मल को नरम करता है और पानी को अवशोषण करने का काम करता है। दोस्तों दोस्तों आप जानते हैं कैल्शियम डोबिसिलेट का काम क्या रहता है। तो कैल्शियम डोबिसिलेट का जो काम रहता है वो नसों में ब्लड फ्लो को बढ़ाता है और सुधार करता है, जिससे अंश द्वार में या मन मल द्वार में प्रॉब्लम होता है उसे आराम दिलाता है और मल को नरम करने नरम करता है। दोस्तों, आप जानते हैं स्मूथ कैप्सूल के साइड इफ़ेक्ट क्या क्या होता है। तो इसकी साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो जैसे नोजिया, वोमिटिंग, हेडेक, फीवर, इस कॉन्स्टिपेशन, इस तरह का आपको साइड इफ़ेक्ट देखने के लिए मिल सकता है। बट ऐसा कुछ होता नहीं होता नहीं है, ऐसा साइड इफ़ेक्ट दो चार परसेंट को देखने के लिए मिलता है दोस्तों। तो ऐसा कुछ प्रॉब्लम होता है तो अपने डॉक्टर के पास जाए और इस प्रॉब्लम को दूर करने का प्रयास करें और ये दवा को यूज़ करना बंद कर दें। अब इसकी डोज की बात करें तो इसकी नॉर्मली डोज आप सुबह शाम ले सकते हैं या अपने डॉक्टर के सलाह के अनुसार ले सकते हैं, क्योंकि ये पेशेंट के कंडीशन के अनुसार दिया जाता है। अब इसकी प्रिकॉशन की बात करें तो जैसे इसकी प्रिकॉशन क्या क्या रखना चाहिए, जैसे प्रेगनेंसी वुमेन इस टैबलेट लेने से अपने डॉक्टर सलाह ज़रूर लें। लीवर या किडनी के पेशेंट भी इस टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर ज़रूर सलाह लें। अल्कोहल व्यक्ति इस टैबलेट को लेने से भी पहले डॉक्टर ज़रूर सलाह लें।
आप जो भी मेडिसिन लें तो अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार लें, अपने मन से कोई भी मेडिसिन लेने का प्रयास न करें और इस टैबलेट को बच्चे से दूर रखें। दोस्तों, मेरा वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं और इसी तरह का वीडियो देखने के लिए हमारे Pharmacy Power चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि इसी प्रकार का वीडियो हमारे चैनल पर मिलता रहेगा। Thank you, thanks for watching.